नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Acecrest SP 15 Tablet के बारे में। दोस्तों, ये एक दर्द निवारक दवाई है। दर्द और सूजन इन दोनों को ठीक करने के लिए इसके यूज किए जाते हैं। आइए अधिक विस्तार से जानते हैं कौन कौन सा कंडीशन में आप इस Acecrest SP 15 Tablet को उपयोग कर पाएंगे। अगर इसके ऊपर यूज किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करो दोस्तों, तीन दवाइयों का कॉम्पोजिशन उपयोग किए गए हैं, Aceclofenac, Paracetamol and Serratiopeptidase. दोस्तों, इसे जो कि है smart laboratories private limited company द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। आइए जान लेते हैं इसके Uses के बारे में। दोस्तों, इसके प्रयोग रूमेटाइड आर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस, चोट लगने का कारण, हाथ पैर में दर्द या फिर सूजन होना, माइग्रेन की समस्या, headache, joint pain and muscle pain में यूज किए जाते हैं। अगर इसके डोसेज के बारे में बात करो दोस्तों, एक एडल्ट व्यक्ति सुबह एक टैबलेट तथा शाम एक टैबलेट दिन में दो बार ले पाएंगे। और दोस्तों, इस टैबलेट को आपको खाना खाने के बाद लेना है। अभी बात कर लेते हैं साइड इफेक्ट के बारे में, जैसे इंडाइजेशन, स्टोमक अपसेट या फिर स्टोमक पेन, डायरिया, स्किन पर रैशेस होना, ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स है। उम्मीद करता हूं आपको Acecrest SP 15 Tablet के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.